पिछले दो साल से आप बिहार में घूम रहे हैं। जो अगला विधानसभा चुनाव होगा उसमें आप एक पार्टी के रूप में चुनाव लड़ रहे होंगे। मैं पर्सनलाइज करूं इस सवाल को तो ये कहना चाहता हूं कि मैं अपना परिचय देता हूं कि मैं बाय रेस बिहारी हूं, तो मेरी बड़ी दिलचस्पी है कि बिहार में क्या बदलेगा, क्योंकि वो अल्ट्रा डेमोक्रेटिक स्टेट है और आप एक थर्ड फैक्टर के रूप में उतरेंगे 2025 में।
देखिए, आप बिहार के होने हैं उस नाते भी है, अदरवाइज भारत के जितने भी लोग हैं जिनकी सेंसिटिविटी है उन क्षेत्रों के बारे में, उन लोगों के बारे में जो विकास के दौर में शायद कहीं ना कहीं पीछे छूट गए हैं। बिहार वो भूभाग है देश का जो देश का आज भी सबसे गरीब और पिछड़ा राज्य है। दस साल मैं पहले संयुक्त राष्ट्र संघ में था, दस साल फिर मैंने जो काम किया और जिसको आप लोग राजनीतिक रणनीतिकार, प्रबंधक, कंसल्टेंट जो भी कह लें, बीस साल के अपने अनुभव और जो मेरी क्षमता बनी, समझ बनी, उसके बाद मैंने ये तय किया कि बिहार के होने के नाते मुझे ये प्रयास करना चाहिए कि उस राज्य में परिवर्तन हो। और मैंने जो, मेरी जो भी समझ है वो सारी समझ it's all anchored in what Gandhi has taught and preached. और मुझे ऐसा लगता है कि बिहार में अगर सुधार आना है तो वो किसी दल को क्रिटिसाइज करने से, किसी व्यक्ति विशेष को गाली देने से या किसी पर जिम्मेवारी थोपने से नहीं होगा। कहीं ना कहीं समाज के स्तर पर जब तक वो प्रयास नहीं होगा, कहीं ना कहीं जब तक बिहार के लोग ये नहीं समझेंगे कि अगर उनको अपनी स्थिति सुधारनी है तो जिस तरीके से वो vote करते हैं, जिस तरीके से और जिन लोगों का को वो अपने प्रतिनिधियों के तौर पर चुनते हैं, उनमें उनको परिवर्तन लाना पड़ेगा। इस परिप्रेक्ष्य से मैं बिहार में पिछले दो साल से गांव-गांव घूम रहा हूं और करीब करीब अड़तालीस सौ, फोर्टी एट हंड्रेड गाँवों में तो मैं गया हूं, रहा हूं, लोगों से बात करी है। काम मैं वही कर रहा हूं जो पहले कर रहा था। पहले मैं नेताओं को, दलों को ये बताता था, मदद करता था, सुझाव देता था कि किस तरह से वो अपने संगठन को मजबूत कर सकते हैं, किस तरह की नैरेटिव के साथ वो पब्लिक में जा सकते हैं, किस तरह के प्रयास से उनको बेहतर vote मिल सकता है। सिर्फ मैंने अपना कैनवस बदल दिया है। अब मैं किसी दल और नेता को सुझाव नहीं दे रहा हूं, मैं अब बिहार की जनता को ये सुझाव दे रहा हूं। नेचुरली ये थोड़ा आपको ज़्यादा केओटिक दिख सकता है क्योंकि कैनवस बड़ा है, लेकिन प्रयास यही है कि लोगों को ये जाकर बताया जाए कि आप में ये क्षमता है, आप अपने आप अपने बीच से ऐसे लोगों को निकाल सकते हैं, संगठित हो सकते हैं और Jan Suraaj या प्रशांत किशोर आपकी मदद करेंगे।
जी।
आप साथ में आइए ताकि आपके बच्चों का जीवन सुधरे। मेरे जीवन का मैंने अब लक्ष्य जो बनाया है, दस साल के नज़रिए से मैं अपना जीवन तय करता हूँ। दस साल मैं संयुक्त राष्ट्र संघ में था, दस साल मैं चुनावी रणनीतिकार था, अब दस साल कम से कम मैं अपने बिहार के लिए देना चाहता हूँ। मेरा लक्ष्य है कि अगले दस साल में बिहार में वो व्यवस्था बने ताकि बिहार भी अगले दस वर्षों में देश के दस अग्रणी राज्यों में शामिल हो सके।